नमस्कार, मैं डॉक्टर हर्ष गोयल हूँ और आज मैं आपसे बात करूँगी UTI के बारे में। UTI क्या होता है? Urinary tract infection. बहुत बार देखा गया है कि यूरिन की प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा होती हैं। क्या होता है कि यूरिनरी जो सिस्टम होता है उसके अंदर उसके जो पार्ट्स होते हैं उसमें इन्फेक्शन आ जाता है। कौन-कौन से पार्ट्स, जैसे उसमें यूरेटर्स होते हैं, kidney होती है, bladder और urethra. मोस्टली इन पार्ट्स में अगर इन्फेक्शन होता है तो उसे UTI या urinary tract infection कहते हैं। और ये ज़्यादातर जो देखा गया है वो विमेन में ज़्यादा होता है, क्योंकि उनका जो urethra होता है वो छोटा होता है और वो एनस के नज़दीक होता है। तो बहुत बार क्या होता है कि जो इंटेस्टाइन में एक बैक्टीरिया होता है ई कोलाई, वो स्टूल के साथ बाहर आ जाता है और urethra में चला जाता है, और अगर urethra में चला गया तो वहाँ इन्फेक्शन होता है और फिर ये bladder में इन्फेक्शन हो सकता है इसकी वजह से। और अगर ये यहाँ पर ठीक नहीं हुआ तो ये आपकी किडनीज़ को भी इन्फेक्ट कर सकता है, और जब ये किडनीज़ इन्फेक्ट हो जाती हैं तो वो बहुत प्रॉब्लमेटिक होता है। तो इसके लिए इसका ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़रूरी होता है। इसके सिम्टम्स कैसे होते हैं? पेनफुल यूरिनेशन होता है, सडन retention हो जाता है यूरिन का, burning सेंसेशन होता है, बहुत ज़्यादा कभी-कभी डिज़ायर होती है यूरिन पास करने की, और लेकिन जब जाते हैं तो फिर बहुत थोड़ी थोड़ा अमाउंट पास होता है। कभी cloudyurine होता है, किसी को drop by drop urine pass होता है, और पेल्विक रीजन में कभी-कभी pain होता है, और बहुत से इसके सिम्टम्स होते हैं, जैसे ठंड लगती है बॉडी के अंदर, उस तरह से भी कभी-कभी देखा गया है कि इसके सिम्टम्स आते हैं। अगर आपको UTI है तो उसके लिए मैं कुछ homeopathic मेडिसिन्स आपको बताऊंगी जिससे वो आपका ठीक हो जाएगा। तो फर्स्ट मेडिसिन है एकोनाइट 30। इसमें क्या होता है कि बहुत अर्ली अगर कुछ कोई भी अगर आपको आ, आ, लगता है कि आपको बहुत यूरिन की प्रॉब्लम शुरू होने वाली है, सडनली कुछ ऐसे retention हो जाती है, रुक जाता है यूरिन, और आपको वजह ये कोई भी वजह हो सकती है, कभी फियर की वजह से हो सकती है, एंग्जाइटी की वजह से, या फिर शॉक लगा है उसकी वजह से अगर आपका यूरिन रुक जाता है, दर्द होता है यूरिन पास करने में, तो जैसे ही आपको ये फील होता है कि मुझे कोई प्रॉब्लम होने वाली है यूरिन की या होनी शुरू हुई है, उस टाइम में एकोनाइट थर्टी की दो ड्रॉप्स दिन में तीन बार थोड़े से पानी में डाल करके एक वीक तक आप ले लीजिए, उससे आपका ये ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट मेडिसिन है सीपिया थर्टी। इसमें क्या होता है कि आपको बार बार इन्फेक्शन होता है यूरिन में और आप पहले भी ट्रीटमेंट ले चुके होते हैं, लेकिन फिर उसके बाद फिर से वो इन्फेक्शन हो जाता है, तो ये बार बार होता रहता है। सिम्टम्स क्या होते हैं? बार बार यूरिन पास करने का होता है कि डिज़ायर होती है कि यूरिन पास करें, स्ट्रीम बहुत वीक होती है। अगर आपको क्रॉनिक सिस्टाइटिस है तो उसमें भी आपको ये सीपिया थर्टी बहुत काम करेगी। और जो मेनोपॉजल विमेन होती हैं उनके अगर उनके अंदर अगर इस तरह की प्रॉब्लम है तो सीपिया थर्टी बहुत अच्छा काम करती है। जो इसको आपको कैसे लेना है, इसको दिन में तीन बार दो दो ड्रॉप्स थोड़े से पानी में डाल करके एक वीक तक लीजिए, इससे ये ठीक हो जाएगा। थर्ड मेडिसिन है कैंथरिस थर्टी। ये मेडिसिन बहुत ज़्यादा यूज़ होती है क्योंकि इसके सिम्टम्स बहुत मिलते हैं। बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं जो इस तरह के इस मेडिसिन से रिलेटेड सिम्टम्स जिनके होते हैं। जैसे उसमें क्या-क्या सिम्टम्स हो सकते हैं, persistent violent desire to urine, आपको लगातार इच्छा होती है यूरिन पास करने की, लेकिन आपका मन नहीं करता यूरिन पास करने का। क्यों? क्योंकि आपको उसमें बहुत burning होती है, जैसे बर्न कर रहा है आपका यूरिन, किसी जिस पार्ट में भी लगता है वहाँ burning सेंसेशन होता है, और उस वजह से, इस burning सेंसेशन की वजह से, scalding सेंसेशन की वजह से आप या पेशेंट जो है वो पानी कम पीता है, ये सोच करके कि अगर मैं पानी कम पीऊँगा तो मुझे यूरिन पास करने के लिए नहीं जाना पड़ेगा, उसके अंदर में डर बैठ जाता है। और जब यूरिन पास होता है तो ड्रॉप्स फ्लो करती हैं और बहुत रेस्टलेसनेस होती है। कई बार ऐसा होता है पेशेंट को भागना पड़ता है यूरिन पास करने के लिए। तो अगर इस तरह के सिम्टम्स हैं, और एक सिम्टम और होता है इसमें यूरिन क्लाउडी हो जाता है, आपको कई बार दिखेगा आपको क्लाउडी क्लाउडी सी यूरिन होता है, उस केस में आप कैंथरिस थर्टी दिन में तीन बार दो दो ड्रॉप्स इसकी वन फोर्थ कप पानी में डाल करके आप दिन में तीन बार ले लीजिए और इसको आप दस दिन तक लेते रहिए, इससे ये आपका ठीक हो जाएगा। फोर्थ मेडिसिन है एपिस थर्टी। ये बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। इसके अंदर भी burning होती है और इसका जो pain होता है वो ऐसा लगता है जैसे स्टिंग है, स्टिंगिंग सेंसेशन होता है। यूरिन पास करने से पहले भी स्टिंगिंग सेंसेशन होता है, बीच में भी होता है और जब आप पास कर लेते हैं उसके बाद भी आपको दर्द बना रहता है उसी तरह का। इसमें आपको बहुत ज़्यादा अर्ज होता है यूरिन पास करने का और स्ट्रेन करना पड़ता है, लेकिन बहुत थोड़ा सा थोड़ा सा यूरिन पास होता है। और रात के टाइम में इसकी प्रॉब्लम बढ़ती है, या अगर आप गर्म कमरे में हैं तो उसमें ज़्यादा होता है। पेट के अंदर गर्मी होती है, आपको प्यास नहीं लगती है, आपका टंग जो होती है वो बिल्कुल रेड होती है। तो इस तरह की अगर सिम्टम्स हैं तो एपिस थर्टी की दो दो ड्रॉप्स दिन में दो बार, सुबह शाम चार दिन तक आप थोड़े से पानी के अंदर वन फोर्थ कप पानी में डाल करके ले लेंगे तो उससे ये ठीक हो जाएगा। फिफ्थ मेडिसिन है स्टेफिसेग्रिया थर्टी। इसमें क्या होता है कि ऐसा लगता है कि जब आपने यूरिन पास कर लिया है उसके बाद लास्ट में ऐसा लगता है कि अभी थोड़ा सा यूरिन ड्रॉप यूरिन की फिर भी रह गई है। ये हनीमून सिस्टाइटिस जो मैरिज के बाद अगर कोई प्रॉब्लम यूरिन की होती है, उस इन्फेक्शन होता है, तो उस टाइम में स्टेफिसेग्रिया बहुत अच्छा काम करती है। और इसके अंदर एक सिम्टम और ये भी है कि अगर आपको गुस्सा बहुत आया है और वो आपने दबा लिया है, उसकी वजह से अगर यूरिन में कोई प्रॉब्लम आई है तो वो इस दवाई से ठीक हो जाती है। इसको कैसे लेना है? दिन में तीन बार इसकी गर्म पानी में डाल के दो दो ड्रॉप्स सुबह दोपहर शाम आप ले लीजिए और इसको दस दिन तक ले लीजिए, इससे ये ठीक हो जाएगा। लास्ट मेडिसिन है सबल सेरुलाटा थर्टी। इसके सिम्टम्स कैसे होते हैं कि ये एनलार्ज प्रोस्टेट है अगर किसी को, तो उसमें रात के टाइम में उसको बहुत यूरिन पास करने का होता है, बार-बार जाना जाना पड़ता है और pain होता है, इनिशिएट करने में, यूरिन पास शुरू करने में बहुत pain होता है। तो अगर इस तरह के सिम्टम्स हैं तो सबल सेरुलाटा थर्टी की दो दो ड्रॉप्स दिन में तीन बार, तो सुबह दोपहर शाम दो दो ड्रॉप्स इसकी थोड़े से पानी में डाल के वन फोर्थ कप पानी में डाल करके आप ले लीजिए और इसको एक वीक तक ले लीजिए, तो इससे आपका ये ठीक हो जाएगा। अगर आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन प्रेस कर दें। मैंने और भी बहुत से वीडियोस बनाए हैं तो आप वो वीडियोस मेरे मेरे चैनल पर जा कर के देख सकते हैं। और अगर अभी भी आपके सिम्टम्स मैच नहीं करते हैं किसी दवाई से तो बहुत सी और भी दवाइयाँ होती हैं, तो मैं अपना नंबर, कांटेक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, तो उस वो मेरे से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी और ये सब दवाइयाँ भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी जिससे आप उनको आसानी से देख सकते हैं। Thank you.